हेलो स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास में हम देखेंगे जो हमने Parts Of Speech पढ़े थे, जिनके हमने देखे थे कि आठ प्रकार होते हैं, उन आठ प्रकारों की परिभाषाओं के बारे में। तो हम शुरू करते हैं सबसे पहले नाउन से। नाउन की क्या परिभाषा होती है बच्चों? ये जो पीडीएफ है ये आपको नोट भी करनी है, एक एक जितने भी पेजेस मैं आपको पढ़ाऊँगा वो सारे आप एक बार पॉज करके सारे अपने नोटबुक में नोट करोगे, नहीं तो ऐसा होगा तो मैं आपको ये पीडीएफ भी भेज दूंगा। <clears throat> तो शुरू करते हैं। Noun. Noun is a word used as the name of a person, place और थिंग। तो देखा बच्चों आपने, नाउन जो है वो पर्सन, प्लेस और थिंग के नाम को नाउन कहा जाता है। इसके एग्जाम्पल देखो, Maharana Pratap was a great king. Maharana Pratap आप सबने नाम सुना होगा, तो उनके बारे में क्या बात हो रही है? Maharana Pratap was a great king. तो ये जो महाराणा प्रताप हैं, ये जो है वर्ड इस सेंटेंस में ये क्या है? नाउन है। अब इसके अलावा देखो किंग, ये भी एक नाउन है। किंग किसका नाम होता है? जो आप कहते हो किसी राज्य का राजा। दूसरा सेंटेंस देखो, the sun shines bright. तो जो सन है वो आपके क्या हो गई? नाउन हो गई। तो इसी प्रकार इस सेंटेंस में the sun shines bright, तो ये जो सन है ये है आपके नाउन। आगे बढ़ते हैं, दूसरी जो परिभाषा आपके सामने लिखी हुई है एडजेक्टिव। एडजेक्टिव की परिभाषा क्या रहेगी? An adjective is a word used to add something to the meaning of a noun. तो बच्चों देखो यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो है ऐड समथिंग। अब देखो मीनिंग ऑफ नाउन, जो नाउन का अर्थ है उसमें कुछ जोड़ने के लिए। अब कैसे जोड़ने के लिए, आप इस सेंटेंस की सहायता से देखो, he is a brave boy. अब यहाँ पे बॉय जो है वो नाउन है आपका। अब जो नाउन है उसमें कुछ जोड़ा गया, अब क्या जोड़ा गया आप देखोगे, ब्रेव, मतलब उस बॉय की जो है विशेषता जोड़ी गई है कि वो कैसा है, बहादुर है। तो मैंने एक पिछली क्लास में आपको बताया था एडजेक्टिव क्या करता है, नाउन को क्वालिफाई करता है। तो यहीं पे नाउन जो बॉय है उसकी विशेषता बताई गई है ब्रेव। दूसरा सेंटेंस देखो आप, there are twenty boys in this class. ये थोड़ा सा आप इस पर ध्यान देंगे, इन this class. अब जो यहाँ पे बॉय जो है नाउन है, बॉयज़ प्लूरल नाउन है, इसकी जो विशेषता है इन बॉयज़ की जो संख्या दे रखी है, तो संख्या कितनी दे रखी है, ट्वेंटी। तो ये ट्वेंटी जो हो गया आपके क्या हो गया, नाउन एडजेक्टिव हो गया, सॉरी। तो ट्वेंटी और ब्रेव, ये जो दो सेंटेंस में ये दो शब्द है, ये दोनों क्या हो गए, एडजेक्टिव हो गए। और ये दोनों ही वर्ड नाउन को, नाउन में कुछ ऐड कर रहे हैं या नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
नंबर तीन पे हमने लिखा है आपके लिए प्रोनाउन की डेफिनेशन। तो प्रोनाउन की डेफिनेशन हम देखेंगे। Pronoun, a pronoun is a word used instead of a noun. सीधा सीधा अर्थ बताऊं तो इंस्टेड का अर्थ होता है के स्थान पर, तो नाउन के स्थान पर प्रयोग में लिया जाने वाला शब्द। A pronoun is a word used instead of a noun. As example देखो, तो एग्जाम्पल जो रहेगा इसका पहला एग्जाम्पल आप देखो, जॉन किसी लड़के का नाम है, John is absent because he is ill. अब यहाँ पे जॉन का नाम लिखा है, लेकिन जब आगे देखो ही वर्ड का प्रयोग किया गया है, तो जॉन is absent, यहाँ तो जॉन का नाम लिखा गया, लेकिन आगे जब हम बात कर रहे हैं इसकी ही जॉन की कि वो क्यों नहीं आया, तो हमने लिखा है he is ill. तो ये जो ही वर्ड है ये आपके इस सेंटेंस में क्या रह गया, प्रोनाउन रह गया। तो इसी तरह से हम दूसरा सेंटेंस देखेंगे, the book are where you left them. तो the books, तो the books तो हो गया आपके नाउन। अब इस नाउन को इसी सेंटेंस में आगे देखो, जिसने इस बुक्स को रखा था, फिर उसका नाम नहीं लिया, किसने रखा था उसका पता नहीं, लेकिन जिसका नाम नहीं पता उसके लिए हमने क्या प्रयोग में लिया, यू। तो उस नाउन के लिए कुछ उसके स्थान पर कोई दूसरा वर्ड प्रयोग में लिया गया जिसको यहाँ पे लिखा गया यू। तो यू आपका इस सेंटेंस में क्या क्या हो गया, प्रोनाउन। इसी तरह से चौथा देखो आप, verb. A verb is a word used to express an action और स्टेट। किसी क्रिया को या किसी स्टेट को प्रदर्शित करने के लिए, स्टेट मीन्स स्थिति को। कैसे? A verb is used to express an action और स्टेट, ये इसकी परिभाषा हो गई। इसका एग्जाम्पल देखिए, the girl wrote a letter to her cousin. तो गर्ल ने क्या किया, एक लेटर लिखा, तो रॉट, यहाँ पे ये जो राइट की सेकंड फॉर्म लिखी हुई है रॉट। वर्ब की कुछ फॉर्म्स भी होती है, वो अपन अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे वर्ब हो गई रॉट, ये एक्शन बता रहा है। Kolkata is a big city, तो ये स्टेट बता रहा है, स्टेट मीन्स स्थिति बता रहा है। कोलकाता क्या है, इज़ अ बिग सिटी, तो ये इज़ जो है यहाँ पे, ये आपके क्या हो गई, यहाँ पे वर्ब हो गई। ये स्थिति स्टेट बता रहा है। कोलकाता कैसा है, तो कोलकाता बहुत बड़ा शहर है। Third sentence, iron and copper, ये दो मेटल होते हैं, धातु होते हैं, आर यूजफुल मेटल्स। तो आप देखोगे कि यहाँ पे इन दोनों की स्थिति बताई जा रही है, क्या है ये, कैसे हैं, उपयोगी मेटल्स हैं। तो आर जो है यहाँ पे ये वर्ब हो गई। तो रॉट, is, are, ये तीनों इस सेंटेंस में क्या हो गई, वर्ब्स हो गई। अब आगे पांचवा हमारा बिंदु है एडवर्ब।
बच्चों एडवर्ब्स के परिभाषा जो है वो आपको कई जगह थोड़ी सी छोटी भी देखने को मिलेगी, लेकिन ये जो है ये प्रॉपर परिभाषा, इसी को आपको याद रखना है। हम शुरू करते हैं एन एडवर्ब। अब यहाँ पे एन क्यों लग रहा है बच्चों? क्योंकि ये एडवर्ब जो है वो स्टार्ट हो रहा है ए से, जो ए जो है वोवेल है, तो जो वर्ड्स वोवेल साउंड से स्टार्ट होते हैं उनके आगे ए एन द में से एन का प्रयोग किया जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा मैंने एडजेक्टिव के आगे भी एन का प्रयोग किया था। ठीक है बच्चों, अब हम देखते हैं आगे एडजेक्टिव की डेफिनेशन। तो an adjective is a word used to add something to the meaning of a verb. क्या है बच्चों इसका मतलब, वापस समझो, an adverb is a word used to add something. किस में ऐड करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है? अब आप देखना यहाँ से, add something to the meaning of. अब ये तीन चीज़ें याद रखनी है आपको। ऑफ अ वर्ब, किस किस में एडवर्ब का प्रयोग किया जाएगा? एक वर्ब में कुछ जोड़ने के लिए, एक एडजेक्टिव में कुछ जोड़ने के लिए और एक दूसरे एडवर्ब में भी कुछ जोड़ने के लिए। तो ये किस किस की विशेषता को क्वालिफाई, किस किस की विशेषता बताएगा एडवर्ब? वर्ब की विशेषता, एक एडजेक्टिव की विशेषता और एक एडवर्ब की भी विशेषता। तो एडवर्ब जो है वो कुछ ऐड करता है उसके अर्थ में, किस किस के अर्थ में ऐड करता है? एक वर्ब के, एडजेक्टिव के और एक अनदर एडवर्ब यानी कि दूसरी एडवर्ब में कुछ ऐड करने के लिए एडवर्ब का प्रयोग किया जाता है। अब सेंटेंस से आपको समझाते हैं। फर्स्ट है he worked the sum quickly. अब जो लड़का है उसने कोई उसको जोड़ दी गई, योगफल करने को कहा गया और उसने बड़ी जल्दी से कर लिया। तो ही वर्कड द सम, यहाँ तक भी ठीक था, उसने जोड़ कर ली, सम का मतलब जोड़ करना। तो अब यहाँ पे सम के बाद एक वर्ड लिखा है क्विकली, तो उस वर्कड यानी कि इस क्रिया, इस क्रिया को उसने कैसे किया? क्विकली का मतलब होता है जल्दी जल्दी, तो उस जोड़ को उसने कैसे किया? जल्दी से कर दिया। तो ये जो क्विकली वर्ड आया है ये यहाँ पे किसके लिए आया है? वर्कड के लिए। तो उस वर्कड यानी उसने जो काम किया वो जल्दी से किया, तो वर्ब को, वर्ब के अर्थ में कुछ और ऐड किया गया था, इसीलिए हमने कहा था to add something to the meaning of a verb. तो इस वर्ब के मीनिंग में क्या ऐड किया गया? क्विकली। दूसरा सेंटेंस देखो, this flower is very beautiful. तो आपके सामने एक एडजेक्टिव लिखा हुआ है, एडजेक्टिव यानी विशेषता बताने वाला। तो ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल किसी चीज़ के बारे में जब हमें कुछ, कुछ अच्छा लगता है तो उसके बारे में हम ब्यूटीफुल कहते हैं। कोई फूल अच्छा लगता है तो हम ब्यूटीफुल रोज़, ब्यूटीफुल लोटस।
कोई कलर अच्छा लगता है तो हम बोलते हैं ब्यूटीफुल कलर। तो इसी प्रकार से जो ब्यूटीफुल है ये एक एडजेक्टिव है। इस एडजेक्टिव के अंदर भी कुछ जोड़ने के लिए हमने वर्ड यूज़ किया वेरी। तो वेरी ब्यूटीफुल यानी ब्यूटीफुल तो है लेकिन ब्यूटीफुल में भी कैसा है, बहुत ज़्यादा सुंदर है। तो यहाँ पर किसमें ऐड किया गया, किसके अर्थ में ऐड किया गया, एडजेक्टिव में कुछ ऐड किया गया है। तो जिस प्रकार पहले सेंटेंस में वर्ब में कुछ ऐड किया गया था, इस प्रकार दूसरे सेंटेंस में एडजेक्टिव ब्यूटीफुल में कुछ ऐड किया गया है कि वो ब्यूटीफुल तो है लेकिन फ्लावर बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। तो वेरी वर्ड यहाँ पे क्या हो गया, एडवर्ब हो गया। आगे देखो तीसरा सेंटेंस है the sorry she pronounced she pronounced the word quite correctly. यहाँ पर भी आप देखो उसने क्या किया है, एक वर्ड को उच्चारित किया है, उच्चारण किया है, एक वर्ड को पढ़ा है। अब कैसे पढ़ा है, करेक्टली पढ़ा है, यानी सही से पढ़ा है। तो इस प्रोनाउंस के लिए क्या आया, एडवर्ब आया करेक्टली। मैंने आपको कहा था कि ज़्यादातर एडवर्ब के एंड में एल वाई आएगा, तो देखो करेक्टली ये यहाँ पे एडवर्ब हो गया, लेकिन इस एडवर्ब में भी कुछ और ऐड किया गया है, वो है क्वाइट। तो उसने जो वर्ड बोला है वो बहुत अच्छे से बोला है, सही तो बोला है लेकिन बहुत सही बोला है। Pronounced, she pronounced the word quite correctly. तो ये जो करेक्ट क्वाइट वर्ड है, ये क्वाइट यहाँ पे क्या है, एडवर्ब है। और ये किसमें कुछ जोड़ रहा है, एक एडवर्ब। यहाँ पे दो एडवर्ब है, करेक्टली भी एडवर्ब है और क्वाइट भी एडवर्ब है। तो हमने देखा कि सबसे पहले सेंटेंस में वर्ब में कुछ जुड़ रहा था, दूसरे सेंटेंस में एडजेक्टिव में कुछ जोड़ने के लिए वेरी का प्रयोग किया गया, और तीसरे में एडवर्ब में ही कुछ जोड़ने के लिए क्वाइट एडवर्ब का प्रयोग किया गया। आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले Parts Of Speech जिसका नाम है प्रीपोजिशन। बच्चों ये परिभाषा आपको बड़ी लग रही होगी, लेकिन परिभाषा को हम अच्छे से समझते हैं। उसके बाद आपको कल मैंने जो एक तरीका बताया था आप उसी तरीके को याद रखना। Preposition, it is a word used with a noun और प्रोनाउन। ये बात ध्यान रखना, प्रीपोजिशन का प्रयोग हमेशा नाउन और प्रोनाउन के साथ में ही होता है। टू शो, बताने के लिए, हाउ कैसे, the person और थिंग, पर्सन और थिंग व्यक्ति और वस्तु, डिनोटेड बाय नाउन और pronoun stand in relation to something, कि कैसे कोई पर्सन और थिंग जो कि किसी नाउन और प्रोनाउन के साथ किसी रिलेशन में जुड़े हुए हैं और वो कैसे जुड़े हुए और किसकी तरफ आकर्षित हो रहे हैं। आप अब इसको परिभाषा को लिखने के बाद आप इसका जो सीधा साधा समझने का मतलब है वो देखना कि जब भी कोई प्रीपोजिशन मिलेगा तो वो आपके सामने एक वर्ब और एक ऑब्जेक्ट को जोड़ेगा। किसी वर्ब और ऑब्जेक्ट को जोड़ने के लिए आपको प्रीपोजिशन मिलेगा। अब आप देखिए कैसे, ये इसका शॉर्टकट मेथड है जिसका, जिससे आप एक प्रीपोजिशन की पहचान कर सकते हो। हालांकि ये परिभाषा भी आपको याद होनी चाहिए। अब आप देखिए पहला एग्जाम्पल, There is a cow in the garden. तो यहाँ पे आपके सामने एक वर्ड आया है इन। ये इन जो है, there is a cow in the garden, ये जो है आप देखो यहाँ पे एक काउ और गार्डन। अब आप देखोगे कि यहाँ पे ये काउ कहाँ खड़ी है, गार्डन में खड़ी है। तो उस काउ की स्थिति बताने के लिए हमने किसका प्रयोग किया, इन का। तो इन यहाँ पे क्या हो गया, प्रीपोजिशन हो गया। आगे देखिए दूसरा sentence, a fair little girl sat under a tree. तो ये वर्ब आ गई सेट और ये ऑब्जेक्ट आ गया ट्री। तो सेट और ट्री इन दोनों को जोड़ने के लिए हमने एक प्रयोग लिया, शब्द प्रयोग में लिया अंडर। ये अंडर यहाँ पे क्या है, प्रीपोजिशन। ठीक है बच्चों, तो ये हमने देखा कि प्रीपोजिशन की परिभाषा और उसके उदाहरण। अगला हमारा Parts Of Speech है कंजक्शन। हाँ, कंजक्शन है, it is a word used to join words और सेंटेंसेज। सीधी सी बात है, कंजक्शन संयोजक मैंने कल भी बताया था। तो कंजक्शन का प्रयोग कहाँ होता है, हमने देखा कि दो शब्दों को या दो वाक्यों को जोड़ने के लिए कंजक्शन का प्रयोग किया जाता है। जैसे पहला sentence, Rama and Hari are cousins. तो रमा और हरि जो है आपस में चचेरे भाई बहन है। तो ये एंड वर्ड है जो रमा और हरि दो शब्दों को, दो नाउन को जोड़ने के लिए प्रयोग में लिया गया है एंड वर्ड। यही एंड वर्ड क्या है आपका यहाँ पे, कंजक्शन है। दूसरा सेंटेंस देखो, आई रैन फास्ट, मैं तेज दौड़ा, बट मिस्ड द ट्रेन। तो यहाँ पे दो सेंटेंस है, आई रैन फास्ट और मिस्ड द ट्रेन। अब इन दोनों सेंटेंस को जोड़ने का काम कौन कर रहा है, आप देख रहे होंगे बट। ये जो बट वर्ड है यहाँ पे, यही आपका इसमें क्या है, कंजक्शन है। तो पहले वाक्य में दो शब्दों को जोड़ रहा था, दूसरे वाक्य में ये जो बट है ये दो वाक्यों को जोड़ रहा है। तो इसीलिए परिभाषा में लिखा गया है conjunction is a word used to join words और सेंटेंसेज। तीसरा वाक्य two and two make four. तो टू और टू दो वर्ड हैं, इनको जोड़ने का काम कौन कर रहा है, एंड। तो एंड यहाँ पे क्या हो गया, कंजक्शन हो गया। तो आप सीधे सीधे याद रखोगे conjunction is a word used to join words और सेंटेंसेस। अंतिम Parts Of Speech interjection and विस्मयादिबोधक। An interjection is a word which express, express यानी प्रदर्शित करना, जताना, दिखाना। Express which express expresses some sudden feelings as. तो an interjection is a word which expresses some sudden feelings. Sudden का मतलब होता है अचानक, सडन का अर्थ होता है अचानक। तो यही अचानक यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि कोई ऐसी फीलिंग्स होती है जो अचानक हमारे मुंह से निकलती हैं, जो हम महसूस करते हैं, वो जैसे कि हमारे किसी मैच को जीतने पर, या फिर कहीं पर कुछ दुख प्रकट करने के लिए हमारे मुंह से अचानक कोई वर्ड निकलता है, तो वे सारे शब्द क्या कहलाएंगे, इंटरजेक्शन कहलाएंगे। जैसे पहला वाक्य we have won the match, तो यहाँ पर आपके सामने एक वर्ड आया हुर्रे। तो कई बार हम मैच जीतने से पहले बोलते हैं hurray we won the match. इसी प्रकार we have won the match के आगे जो वर्ड लगा इंटरजेक्शन हुर्रे, तो ये जॉय यानी कि खुशी को प्रदर्शित करने के लिए है। इसी तरह से दूसरे वाक्य में लिखा हुआ है शी is dead, यानी कि कोई मर गया है, वह मर गई। तो अब आप देखेंगे कि वहाँ पे दुख को प्रकट करने से पहले एक वर्ड आपके सामने लिखा है अलास, तो ये जो है ये सौरो यानी कि दुख को प्रकट करने के लिए ये वर्ड आपके सामने आया है। तो इसी प्रकार हमने देखा कि अलास और हुर्रे ये दो जो वर्ड हैं ये किसके लिए आए हैं, इंटरजेक्शन के रूप में वाक्य में प्रयोग में लिए गए हैं। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा परिभाषा वाला एक <clears throat> class, जिसमें आपने देखा कि आठ के आठ Parts Of Speech की मैंने आपको परिभाषाएं बताई। अब आपको इसी वीडियो से इन परिभाषाओं को, वीडियो को पॉज करके आप परिभाषाओं को लिख सकते हो और इन परिभाषाओं को याद भी करना है। ओके बच्चों, thank you for watching video, thank you so much. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप इस वीडियो को बार-बार देखिए और समझिए। धन्यवाद।